नमस्कार साथियों, आपके अपने चैनल Creating Mathematicians में आपका स्वागत है। साथियों, आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Linear Algebra पर डिस्कशन करूंगा। इस टॉपिक की डिमांड आप में से बहुत लोगों ने कमेंट में की थी, इसलिए मैं इस टॉपिक पर आज डिस्कस कर रहा हूं। वैसे ये टॉपिक बहुत ही लेंदी होने के कारण मैं इस पर प्री एग्जाम के बाद ही डिस्कस करना चाहता था। समय बहुत कम होने के कारण आज ज़्यादा कॉन्सेप्ट में ना जाते हुए क्वेश्चंस को कैसे करना है मैं इस पर फोकस करूंगा। प्री के कुछ समय बाद मैं इस टॉपिक पर बहुत ही डीप डिस्कशन करूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, यहाँ पर लिखा है for what value of m the vector m31 is a linear combination of vectors E1 and E2। कोई दो वेक्टर और दिए गए हैं, तो यहाँ पर हमको m की वैल्यू निकालनी है और ये वेक्टर जो है वो E1 E2 इन दो वेक्टर का लीनियर कॉम्बिनेशन है। तो अगर कोई वेक्टर किन्हीं दो वेक्टर का लीनियर कॉम्बिनेशन है तो हम इन तीनों से एक डिटर्मिनेंट बनाएंगे और वो इक्वल टू 0 होगी। यहाँ पर तो देखिए, जैसे यहाँ पर m31 हमने सबसे पहले ये वेक्टर ले लिया और ये दोनों वेक्टर जो भी हैं इनका ले लिया कोफिशिएंट जो भी है इनके 3 2 1 2 1 0। अब ये जो हमारी डिटर्मिनेंट बनी है इसकी वैल्यू 0 होगी। अगर कोई वेक्टर किन्हीं दो वेक्टर का लीनियर कॉम्बिनेशन है तो उनसे बनी जो भी डिटर्मिनेंट होगी उसकी वैल्यू 0 होगी, और अगर डिटर्मिनेंट जो है उसकी वैल्यू 0 नहीं है तो ये not linear combination होगा, और यहां पर डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू 0 है तो ये लीनियर कॉम्बिनेशन होगा। बस आपको इतनी बात याद रखनी है। तो यहां पर देखिए लीनियर कॉम्बिनेशन है ऐसा कहा गया है, तो हम इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू 0 ले लेंगे। अब हम इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू सॉल्व करके निकालेंगे तो ये जो है वो -m plus 5 आ जाएगी, सॉरी m plus 5 आ जाएगी इक्वल टू 0। इससे हमको m की वैल्यू मिल जाएगी 5। तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if the vectors, देखिए तीन वेक्टर यहाँ पर हमको दिए गए हैं, are linearly dependent then the values of A are. A की हमें वैल्यू निकालनी है, तीन वेक्टर जो है वो LD हैं। तो यहाँ पर भी ऐसे ही डिटर्मिनेंट को लेकर कंडीशन है कि अगर इन तीनों वेक्टर से बनी डिटर्मिनेंट अगर 0 है तो जो वेक्टर है वो लीनियरली डिपेंडेंट होंगे, और अगर डिटर्मिनेंट की वैल्यू नॉन जीरो है तो लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर होंगे। तो यहाँ पर डिपेंडेंट कहा गया है तो हम इन तीनों से बनी डिटर्मिनेंट लेंगे, उसको इक्वल टू 0 रख देंगे, सॉल्व करेंगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी। तो देखिए यहाँ पर इसको जब हमने सॉल्व किया, ये आप बहुत इजीली सॉल्व कर लेंगे, तो 2a minus a cube आ जाएगा, a common ले लिया, अंदर 2 minus a square equal to 0 हमने रख दी इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू, तो a की वैल्यू 0, और जब हम इसको 0 रखेंगे तो प्लस माइनस √2 आ जाएगा। तो इस तरीके से हमको a की 3 वैल्यू मिली, ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वो भी यहाँ पर इसी का है। ये दोनों ही क्वेश्चन सेकंड और थर्ड GIC 2015 में आए हुए हैं और बहुत ईजी वर्किंग है इसमें। यहाँ पर इसमें भी देखिए UVW 3 vector हैं, then value of k निकालनी है for which UVW are linearly dependent. ये 3 वेक्टर डिपेंडेंट है, सेम यही काम आप इनसे डिटर्मिनेंट बना लीजिएगा, उसकी वैल्यू इक्वल टू 0 रख लीजिएगा, k की वैल्यू आ जाएगी, k की वैल्यू -8 यहाँ पर आएगी। आप इसको खुद सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। Find the coordinate vector of v। V यहाँ पर हमारा कोई वेक्टर है, उसका हमको कोऑर्डिनेट वेक्टर निकालना है रिलेटिव टू the basis. यहाँ पर बेसिस दिया गया है, तो इस बेसिस में देखिए यहाँ पर 3 वेक्टर हैं। अगर आपने नहीं भी बेसिस वगैरह पढ़ा है, मैं आपको प्रोसेस समझा रहा हूँ, आप इस क्वेश्चन को ईजिली कर लेंगे, आप ये समझिएगा मेथड को। तो वेक्टर, अगर हमें किसी भी वेक्टर का कोऑर्डिनेट वेक्टर निकालना है तो हम सबसे पहले उस वेक्टर v का, जैसे यहाँ पे वेक्टर v है, इसका हमको कोऑर्डिनेट वेक्टर निकालना है, तो इसका हम जो लिखेंगे इसको इन तीनों बेसिस के लीनियर कॉम्बिनेशन के बराबर। तो इन बेसिस का जब लीनियर कॉम्बिनेशन हमें लेना होगा तो लीनियर कॉम्बिनेशन किन्हीं भी 2 या 3 या 4 वेक्टर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन अगर हमें लेना है तो जितने वेक्टर हैं उतने हम स्केलर लेते हैं और वेक्टर में मल्टीप्लाई करके ऐड करके लिखते हैं। तो देखिए यहाँ पर 3 वेक्टर हैं तो हम 3 स्केलर ले रहे हैं, अल्फा 1, अल्फा 2 और अल्फा 3, और इन वेक्टर्स में मल्टीप्लाई करके इनको लिख देते हैं alpha 1 E1 plus alpha 2 E2 plus alpha 3 E3। तो ये जो है वो इन बेसिस का लीनियर कॉम्बिनेशन बन गया, इक्वल टू ये गिवन वेक्टर जो है वो उसके बराबर होगा। तो आप समझ गए होंगे कि हमें क्या करना है कि जो भी वेक्टर दिया गया है उसको इक्वल लेना है बेसिस के लीनियर कॉम्बिनेशन के लिए, और लीनियर कॉम्बिनेशन के लिए हम जितने वेक्टर हैं उतने ही स्केलर लेके मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे। अब हम इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं और देखिए कैसे हम अल्फा 1, अल्फा 2, अल्फा 3 की वैल्यू निकालेंगे। तो ये जो अल्फा 1, अल्फा 2, अल्फा 3 की वैल्यू आएगी उसको हम इस तरीके से कॉमन के रूप में लिखेंगे कॉलम में अल्फा 1, अल्फा 2, अल्फा 3। तो यही जो है वो हमारा कोऑर्डिनेट वेक्टर होगा v का। तो अब हम यहाँ पर वर्किंग शुरू करते हैं। v जो है वो हमारा है 3 5 -2 इक्वल टू अल्फा 1 और E1 जो है वो हमारा 1 1 1 है प्लस अल्फा 2 E2 जो है वो 0 2 3 है प्लस अल्फा 3 E3 जो है वो हमारा 0 2 -1 है।
अब हम इसका अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, आगे ही देखिए, तो ये अल्फा 1 अल्फा 1 अल्फा 1 हो जाएगा, इन सबके बीच में कॉमा लगेगा, प्लस इसका करेंगे तो ये 0 हमारा हो जाएगा, comma 2 alpha 2 comma 3 alpha 2, और प्लस इसका जब अंदर करेंगे तो हमारा ये हो जाएगा 0 2 अल्फा 3 माइनस अल्फा 3। अब देखिए यहाँ पर ये तीन हमारे पास वेक्टर्स हैं, इनको हमें ऐड करना है, तो सबका पहला पहला, दूसरा दूसरा, तीसरा तीसरा ऐड करेंगे तो हमको एक वेक्टर मिल जाएगा। तो देखिए ये आएगा अल्फा 1 प्लस 0 प्लस 0, तो ये अल्फा 1 आएगा, ये alpha 1 plus 2 alpha 2 plus 2 alpha 3, alpha 1 plus 2 alpha 2 plus 2 alpha 3। ऐसे इसको ऐड करेंगे तीसरा तीसरा, तो ये alpha 1 plus 3 alpha 2 minus alpha 3, इधर ये हमारा 3 5 माइनस 2 आएगा। तो LHS में भी एक वेक्टर और RHS में भी एक वेक्टर है। अब हम इसको इक्वेट कर देंगे तो इससे देखिए यहाँ पर पहला पहला कोऑर्डिनेट बराबर ले लेंगे तो अल्फा 1 इक्वल टू 3 आ जाएगा, दूसरा दूसरा बराबर लेंगे तो alpha 1 plus 2 alpha 2 plus 2 alpha 3 equal to 5 आ जाएगा, तीसरा तीसरा बराबर लेंगे तो alpha 1 plus 3 alpha 2 minus alpha 3 equal to minus 2 आ जाएगा। तो देखिए ये अल्फा 1 की वैल्यू तो हमको मिली गई है। अब अल्फा 1 की वैल्यू हम इन दोनों इक्वेशन में रखेंगे तो अल्फा 2 और अल्फा 3 में हमको यहाँ पर दो इक्वेशन मिल जाएंगी, उनको सॉल्व कर लेंगे तो अल्फा 2 और अल्फा 3 की वैल्यू आ जाएंगी। तो अल्फा 2 की वैल्यू -1 और अल्फा 3 की वैल्यू 2 आ जाएगी। तो फाइनली यहाँ पे जो हमारा कोऑर्डिनेट वेक्टर हो जाएगा वो हो जाएगा अल्फा 1, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, ये 3 -1 और 2, ये हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें भी यहाँ पे हमें coordinate of vector 2 1 -6 ये निकालना है रिलेटिव टू the basis. यहाँ पर ये बेसिस दिया गया है, तो सेम पिछले क्वेश्चन की ही तरह है ये क्वेश्चन GIC 2015 में आया है। अब देखिए यहाँ पे वर्किंग वही है, मैं फिर से एक बार आपको बता देता हूँ कि जैसे ये कोई वेक्टर है, इसका कोऑर्डिनेट वेक्टर निकालना है तो हम इसको लिखेंगे in term of linear combination of ये बेसिस, जो भी बेसिस है उनका लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे इक्वल टू इस वेक्टर के लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए अल्फा 1 अल्फा 2 अल्फा 3, हमने तीन स्केलर्स ले लिए, इन बेसिस में हमने मल्टीप्लाई करके ऐड करके लिख दिया। अब E1 E2 E3 ये बेसिस जो है इनकी वैल्यू हमने रख दी, अल्फा 1 अल्फा 2 अल्फा 3 का देखिए अंदर हमने मल्टीप्लाई कर लिया। तो अब हमें यहाँ पे करना क्या है, देखिए यहाँ पे E1 E2 E3 vector हैं, तो तीन वेक्टर ऐड करे जाएंगे तो एक वेक्टर आएगा। तो हमको ये प्रोसेस अप्लाई करके एक वेक्टर इस तरीके से हमको लाना होता है। LHS में भी देखिए एक ही वेक्टर है, फिर कंपेयर करना होता है। तो देखिए इनका हमने अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, फिर पहले पहले इसका पहला ऐड कर लिया, यहाँ पे ये पहला आ गया इसका, फिर दूसरा दूसरा, ऐसे ही तीसरा।
तीसरा तीसरा इनको ऐड करके हम ये एक वेक्टर प्राप्त कर लेते हैं। अब इधर भी एक वेक्टर है, दोनों इक्वल हैं तो हम कंपेयर करते हैं, इससे अल्फा 1, अल्फा 2 और अल्फा 3 में तीन इक्वेशन हमको मिल जाएंगी। तो देखिए ये alpha 1 plus 3 alpha 2 plus 2 alpha 3 equal to 2 आ जाएगा, alpha 1 minus alpha 2 equal to 1 आ जाएगा और ये 2 alpha 1 minus alpha 3 equal to -6 आ जाएगा। तीन इक्वेशन बन गई। अब आप इनको बहुत ईजिली सॉल्व कर लेंगे तो अल्फा 1, अल्फा 2 और अल्फा 3 की वैल्यूज आ जाएंगी। तो जैसा मैंने पिछले क्वेश्चन बताया कि कोऑर्डिनेट वेक्टर जो है वो इन वैल्यूज का इस तरह से कॉलम में करके लिखा जाता है, तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा यहाँ पे सही होगा। जो ऑप्शंस दिए गए हैं यहाँ पर पेपर में वो इस टाइप से दिए गए हैं, तो जैसे भी ऑप्शन दिए गए हैं वैल्यूज हमारी मिल रही है, वो फिलहाल ऑप्शन बी सही है। लेकिन लिखने का तरीका जो है वो ये होता है कि इस तरह से हम एक कॉलम मैट्रिक्स बनाते हैं। अब हम आते हैं आगे के क्वेश्चंस पे। अब अगले जो भी कुछ क्वेश्चंस हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टाइप के भी दो क्वेश्चन जो हैं वो GIC में आए थे। यहाँ पर हमको लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है कि नहीं है ये पहचानना होता है। ट्रांसफॉर्मेशन दिया होता है वो लीनियर है कि नहीं है ये हमें पहचानना है। ऐसे दो क्वेश्चन जो है GIC 2015 में आए हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है क्या। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो एक फंक्शन होता है वेक्टर स्पेस U से वेक्टर स्पेस V पर, वेक्टर स्पेस U से वेक्टर स्पेस V पर एक फंक्शन है जिसको कि हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। अब यहाँ पर जैसे ये जो लिखे हैं, अगर ये लीनियर है मान लीजिए, तो इस t के द्वारा इसकी इमेज ये होगी। जैसे सेम जो आप इंटरमीडिएट में f x to y पढ़ते थे कि f जो है वो x से y पर एक फंक्शन है जिसमें कि ये डोमेन है और ये कोडोमेन है, इस f के द्वारा x की इमेज जो है वो y है। इस तरीके की बात आप इंटरमीडिएट में रिलेशन फंक्शन में पढ़ते थे। सेम वही चीज़ है यहाँ पे कि t कोई फंक्शन है, बस यहाँ पर जो f function होता था वो x से y किसी सेट से किसी दूसरे सेट पे होता था। यहाँ पर जो t function है इसको लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। ये किसी वेक्टर स्पेस से किसी दूसरे वेक्टर स्पेस पर होता है। तो u और v जो है वो यहाँ पर वेक्टर स्पेस है किसी फील्ड F पर। अब जैसे यहाँ पर ये देखिए नोटेशन लिखा है t such that r cube to r cube, यानी कि ये जो वेक्टर स्पेस है ये भी r cube और ये दूसरा जो वेक्टर स्पेस है ये भी r cube है। तो ये थ्री डायमेंशनल वेक्टर स्पेस है। तो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो थ्री डायमेंशन से थ्री डायमेंशन या टू डायमेंशन से थ्री डायमेंशन कुछ भी हो सकता है। जैसे यहाँ पर देखिए ये टू डायमेंशन से टू डायमेंशन है, टू डायमेंशन से थ्री डायमेंशन भी हो सकता है, मतलब r से लेके r cube भी हो सकता है, r cube से लेके r square हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जबकि जो आपने इंटरमीडिएट में यहाँ पर फंक्शन पढ़ा था वो एक डायमेंशन से एक डायमेंशन पर होता था। तो बस ये अंतर है यहाँ पर। तो अब हमें यहाँ पर पहचानना है कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो लीनियर है कि नहीं है। तो इसको मैं 3-4 क्वेश्चन से आपको क्लियर करूंगा बिना किसी कैलकुलेशन के, केवल आप देख के बता देंगे कि ये लीनियर है कि नहीं है। और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं ये, कोई वर्किंग नहीं करनी है। वैसे इसमें वर्किंग होती है अच्छी खासी, बट वो टफ पड़ती है। यहाँ पर आपको ऑप्शन देना है केवल सही क्या है, तो वो आप समझिए है क्या। यहाँ पर देखिए TXYZ ये कोई हमारा 3 डायमेंशनल वेक्टर है, उसकी इमेज ये है। आप समझ पा रहे होंगे इन बातों से जो मैंने आपको बताई। तो यहाँ पर जो इमेज है वो लीनियर होनी चाहिए। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में इमेज जो है वो यहाँ पर लीनियर होनी चाहिए। तो देखिए जैसे कि यहाँ पर ये x² 2y - z लिखा है, तो यहाँ पर ये लीनियर नहीं है, तो कुल मिला के ये ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा। इस पर हम आते हैं। देखिए यहाँ पर जो इमेज है 3x ये तो लीनियर है, 5z ये भी लीनियर है, लेकिन ये x into Y जो आ गया है ये हमारा लीनियर नहीं हुआ, तो ये भी जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। यहाँ पर देखिए ये हमको देखने में लीनियर लग रहा है, बट ये लीनियर नहीं है, क्योंकि x में यहाँ पर 3 ऐड हो गया, y में 1 सब्ट्रैक्ट हो गया। तो कोई भी कांस्टेंट अगर x y z के साथ आ जाता है एडिशन सब्ट्रैक्शन में, ये मल्टीप्लाई से नहीं मतलब है, यहाँ पे एडिशन सब्ट्रैक्शन में आ जाता है, तो फिर वो लीनियर नहीं माना जाएगा। तो ये भी जो है वो हमारा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। अब हम आते हैं आखिरी वाले में। देखिए ये हमारा लीनियर है, x plus z, x into z होता तो ये लीनियर ना मानते, x plus Z है ये हमारा लीनियर है, y minus 3x ये भी लीनियर है, और 2z ये भी लीनियर है। तो कुल मिला के ये पूरी इमेज जो है वो लीनियर है। तो ये जो ट्रांसफॉर्मेशन दिया गया है इमेज के टर्म में, ये हमारा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगा। आप समझ पाए होंगे कि क्या यहाँ पे कंडीशंस हैं। बाकी और जो कंडीशंस हैं यहाँ पे आप कुछ और क्वेश्चन देखिए, उससे आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। इसमें भी यही पूछा गया है, देखिए which one of the following is linear mapping. Linear mapping या लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, लीनियर फंक्शन, एक ही बात है सब। तो यहां पर देखिए टी आर स्क्वायर से आर स्क्वायर है, यहाँ आर क्यूब से आर स्क्वायर है, बस अंतर क्या होगा इसको भी आप जरा समझिएगा, इससे आपको काफी हद तक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन क्लियर होगा। जैसे आर क्यूब से आर क्यूब था तो यहाँ पे देखिए ये 3 डायमेंशन था, इमेज भी 3 डायमेंशन थी। अब यहाँ पे देखिए आर स्क्वायर से आर स्क्वायर, तो देखिए यहाँ पर ये जो हमारा डोमेन का एलिमेंट है ये भी 2 डायमेंशन है और इमेज भी देखिए 2 डायमेंशन है। आर क्यूब से आर स्क्वायर है तो यहाँ पर ये जो हमारा डोमेन का एलिमेंट है 3 डायमेंशन है और इधर देखिए ये हमारा जो है वो 2 डायमेंशन है। यहाँ पे देखिए ये 1 डायमेंशन से 3 डायमेंशन है, तो इधर ये सिंगल एक आया है यहाँ पे 1 डायमेंशन और इधर ये 3 डायमेंशन आया है। तो आप इस बात को ये समझ गए होंगे कि जो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का डोमेन और कोडोमेन, ये जो वेक्टर स्पेस है, ये 2 डायमेंशन, 3 डायमेंशन, 1 डायमेंशन कुछ भी हो सकते हैं। बट हमको यहाँ पे फिलहाल इस क्वेश्चन में लीनियर मैपिंग कौन सी है, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन कौन सा है, ये पहचानना है। तो अब यहाँ पर जो नई बातें आएंगी जो यहाँ इस क्वेश्चन में नहीं आई थी उनको आप समझिएगा कि ये जो इमेज है यहाँ पे मॉड नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर ये जो इमेज आ रही है ये मॉड में है, तो कुल मिला के ये भी हमारा जो है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा। इनको जरा देख लीजिए, यहाँ पर देखिए ये स्क्वायर और ये क्यूब आ रहा है, तो ये भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा। इसमें देखिए यहाँ पर जीरो आ रहा है, जैसे इसमें भी जीरो आ रहा था, तो आप ये बात बस ध्यान रखिए कि जीरो चल सकता है, जीरो चलेगा यहाँ पर लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में, अकेला अगर जीरो है तो वो चलेगा, बट क्या नहीं चलेगा, मॉड नहीं चलेगा, पावर 2 या 3, जैसे यहाँ पे ये एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब है ये नहीं चलेगा, एक्स इंटू वाई है जैसे यहाँ पर कहीं था एक्स इंटू वाई, ये नहीं चलेगा। तो लीनियर हो और जीरो हो तो चलेगा, बाकी जैसे कोई कांस्टेंट एडिशन सब्ट्रैक्शन में है तो नहीं चलेगा। बस आप इतना अगर ध्यान रखते हैं तो आप देखते ही बता देंगे कि लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है कि नहीं है। तो आप ये समझ पा रहे होंगे कि ये भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। और इसमें देखिए यहाँ पर जीरो चलेगा, बट यहाँ पर x minus 2y इतना तो ठीक था, लेकिन इसके साथ यहाँ प्लस 5 आ गया, तो यहाँ पर ये एडिशन या सब्ट्रैक्शन में कांस्टेंट नहीं होना चाहिए, तो ये भी हमारा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। अब हम इस पे आते हैं, देखिए यहाँ पे ये पूरा हमारा जो है x plus 2y plus z, इसमें कहीं पे कोई कांस्टेंट नहीं है, तो ये हमारा और जीरो चलेगा हमारा, तो ये linear combination sorry linear mapping है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, which of the following function r square से are square है, ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है कि नहीं है, सॉरी मतलब ट्रांसफॉर्मेशन है और ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है कि नहीं ये पता करना है। तो अब तक आप कुछ समझ चुके होंगे, नहीं तो और देखिए एक दो एग्जाम्पल, उससे आप ये देख के ही तुरंत लिख देंगे। तो इसको देखिए, ये जो है हमारा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, तो बस यही ऑप्शन हमारा जो है वो ए सही होगा। लेकिन आप और आगे चेक कर लीजिए, देखिए जैसे यहाँ पे ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है क्योंकि यहाँ पे x1 का स्क्वायर है, x y z की जगह जैसे यहाँ पे x1 x2 आ गए हैं। यहाँ पर देखिए इसमें ये कांस्टेंट आ गया है तो ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। यहाँ पर भी देखिए ये कांस्टेंट आ गया है तो ये लीनियर ऑपरेशन ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। तो अब आपको आइडिया हो रहा होगा कि कैसे हम यहाँ पर देख के ही पहचान लेंगे। जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं वो बस आप ध्यान में रखिए, तो आप देखते ही पहचान लेंगे कि ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है कि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। देखिए यही दो क्वेश्चन, जैसा कि मैंने पहले ही बोला था कि दो क्वेश्चन इस मैटर के ऊपर आए थे GIC में, तो यही दो क्वेश्चन जो हैं ये आए थे, ये भी इसी मैटर का है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर गिवन, देखिए दो स्टेटमेंट दिए गए हैं आपको यहाँ पर। पहले तो आप इन स्टेटमेंट को देख लीजिए कि T कोई हमारा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है R cube से लेके R square defined by. अब आप ये 3 डायमेंशन 2 डायमेंशन वाली बात आप समझ चुके होंगे कि इधर यहाँ पे ये 3 डायमेंशनल वेक्टर होगा और ये 2 डायमेंशनल। तो ये जो है वो लीनियर है, यहाँ पर ये हमको दिया गया है।
तो देखिए अब आप समझ चुके होंगे अब तक कि ये जो है वो लीनियर नहीं है क्योंकि मॉडुलस आ गया है, तो ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स है, आप समझ रहे होंगे। अब स्टेटमेंट बी पे आइए, आर क्यूब से आर क्यूब पर ये हमारा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है डिफाइंड बाय this. तो यहाँ पर देखिए ये a plus 1 है, तो इसके कारण से ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा, ये जो +1 आ गया है जीरो चलेगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है। अब हमारे पास चार ऑप्शन है, तो इसमें डी ऑप्शन जो है वो हमारा यहाँ पर सही होगा कि A and B both false. Next question देखिए, ये भी वही लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है कि नहीं है, कौन सा है ये हमें पता करना है, बट ये अब अलग टाइप का कुछ क्वेश्चन आ गया है। देखिए यहाँ पर सब कुछ वैसा ही दिया गया है, बट यहाँ पर एक्स वाई जैसे होते थे या ए बी सी होते थे उनकी जगह नंबर्स आ गए। तो ये कुछ उस तरीके की बात हुई जैसे कि अभी तक ये जो हमको दिया जा रहा था वो इस प्रकार से दिया जा रहा था कि जैसे f x equal to 2y plus 3 है, इस तरीके से दिया जा रहा था। लेकिन अब उसी में जैसे अगर हमें 2 की इमेज निकालनी हो तो f2 रख दिया और इधर आ गया हमारा 7। तो अब ये जो दिया गया है वो इस फॉर्म में दिया गया है। आप समझ पा रहे होंगे, मिलान आप कर पा रहे होंगे जो भी आपने इंटरमीडिएट में पढ़ा है उससे, कि अभी तक हमको इस फॉर्म में ऐसे लिखा हुआ मिल रहा था, ये सब जो भी मिल रहा था अब इस फॉर्म में लिखा हुआ मिल रहा है। तो अब इसमें पहचानने का क्या तरीका है, यहाँ पे तो लीनियर वाली बात हम चेक ही नहीं कर पाएंगे क्योंकि एक्स वाई लिखे ही नहीं है। तो अब इसका पहचानने का तरीका आप समझिएगा ढंग से। यहाँ पर ये जो डोमेन का एलिमेंट है, आप ये जानते हैं कि ये डोमेन का एलिमेंट होता है, ये कोडोमेन का एलिमेंट होता है। तो ये जो डोमेन के एलिमेंट है, जैसे इसको आप देखिए और इसको आप देखिए, इनसे एक डिटर्मिनेंट बनाइए। अगर ये नॉन जीरो आ रही है तो ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगा। तो आप देखिए यहां पर इससे एक डिटर्मिनेंट बनाइए 3 2 1 1, तो यहां पर इसकी वैल्यू जो आएगी वो 3 माइनस 2 यानी कि 1 आ जाएगी, जो कि नॉन जीरो है। तो यानी कि ये वाला जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगा। समझ गए होंगे आप, आपको क्या करना है यहाँ पे। अब और मैं आप चाहे चेक करके देख लीजिए, इसकी और इसकी जब आप बनाएंगे टी के साथ जो एलिमेंट है, आप इसको समझिएगा, ये डोमेन का जो एलिमेंट है इधर और इधर, इमेज से हमको मतलब नहीं है। तो जब हम इसकी बनाएंगे तो इसकी देखिए यहाँ पे 2 माइनस 5 और ये ले लिया हमने -2 और 5, इसकी जब हम डिटर्मिनेंट की वैल्यू लेंगे तो देखिए ये 0 आएगी। यहाँ पर देखिए इसकी जब लेंगे 1 1 2 2, तो देखिए ये तो सीधे दुगना दिख रहा है, 2 कॉमन ले लेंगे डिटर्मिनेंट से तो 1 1 1 1, दो रो सेम हो जाएंगी, ये भी 0 आएगी। यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर थर्ड ऑर्डर की है तो 1 2 3 0 4 -2 और 1 6 1, आप इसकी एक डिटर्मिनेंट बना के चाहे सॉल्व करके देख लीजिएगा, वैल्यू जो है वो 0 आएगी। तो केवल इसी क्वेश्चन में ऐसा हो रहा है कि हमारा ये जो डिटर्मिनेंट इसमें बन रही है वो नॉन जीरो आ रही है, तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू नॉन जीरो होनी चाहिए लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में। क्वेश्चन आप समझ गए होंगे कि कैसे करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये फार्मूला बेस है, केवल सीधे फार्मूला यहाँ पर लगेगा। VF is a vector space, जैसे यहाँ पे ये VF लिखा है यानी कि V जो है वो एक वेक्टर स्पेस है over field F, vector space and M जो है वो इसका सब स्पेस है। If dimension of V equal to n and dimension of V by m equal to r, then dimension of m is। तो इसके लिए सीधे फार्मूला है, बाकी डायमेंशन वगैरह ये सब क्या है मैं जब डीपली पढ़ाऊंगा सब स्पेस डायमेंशन ये सब आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दूंगा। तो यहाँ पर सीधे फार्मूला है, आप इसको लर्न कर लीजिए कि dimension of V by m equal to dimension of V minus dimension of m। तो यहाँ पे देखिए dimension of V by m जो है वो r दिया गया है, equal to dimension of V जो है वो n दिया गया है और माइनस डायमेंशन ऑफ m हमको निकालना है। तो बस हमें इससे मिल जाएगा dimension of m equal to, ये उधर ले जाएंगे n minus are. तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, the dimension of the smallest vector space is equal to. देखिए स्मॉलेस्ट वेक्टर स्पेस जो भी होगा उसकी डायमेंशन जो है वो 1 होगी। ये रिजल्ट है हमारा, आप इसको सीधे याद रखें, 1 से छोटी डायमेंशन नहीं हो सकती है। अब देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन, ये भी फार्मूला है, सीधे फार्मूला है। If W1 and W2 are sub spaces of a finite dimensional vector space V, यहाँ पे W1 W2 जो है वो वेक्टर स्पेस V के जो है वो सब स्पेस हैं। Then dimension of W1 plus W2 equal to, चार ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ पर ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही है। Dimension of W1 plus W2 equal to dimension of W1 plus dimension of W2 minus dimension of W1 intersection W2। तो आप ये रिजल्ट याद रखें, सीधे फार्मूला है, थ्योरम का स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैसा कि अभी पहले मैंने एक क्वेश्चन बताया था dimension of V by M वाला, सेम वही क्वेश्चन है। If V equal to R cube and W equal to, एक हमको यहाँ पर देखिए ये सब स्पेस है, क्वेश्चन में लिखा कहीं नहीं है, ये सब स्पेस है W यहाँ पर, जिसके कि element A00 belongs to R cube, ये इस तरीके से लिखा है, यानी कि 200 100 500 इस तरीके के एलिमेंट्स होंगे। Then dimension of vector space V by W is, V by W जैसा कि मैंने पीछे जो फार्मूला लिखा था उसमें V by M लिखा था, उसमें M जो था वो सब स्पेस था, यहाँ पर सब स्पेस जो है वो W है, कहा नहीं गया है बट आप इससे समझ सकते हैं कि यहाँ पे W सब स्पेस होगा।
तो हमें इसकी डायमेंशन निकालनी है, equal to dimension of V minus dimension of W, ये फार्मूला होता है इसमें। तो अब हमें यहाँ पे डायमेंशन ऑफ V क्या है और W क्या है ये गिवन नहीं है, जैसे पीछे जो मैंने क्वेश्चन बताया था उसमें गिवन थी यहाँ पे। तो अब डायमेंशन ऑफ V आप हमें इससे समझना है कि V जो है वो R cube है, मतलब कि यानी कि ये 3 डायमेंशन है, तो हम डायमेंशन ऑफ V इसकी वैल्यू 3 रख देंगे। अब डायमेंशन ऑफ W इस पर हम आते हैं, तो W के एलिमेंट देखिए यहाँ पर जो भी हैं इसमें दो जो हैं वो कोऑर्डिनेट 0 हैं, तो ये 1 डायमेंशन माना जाएगा। इस बात को आपको समझना है कि अगर 2 0 0 3 0 0 इस तरीके का अगर है तो वो 1 डायमेंशनल सब स्पेस होगा। तो यहाँ पर W की जो डायमेंशन होगी वो 1 होगी, तो इस तरीके से आंसर 2 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। Let T एक कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर पे बी ए लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन लिखा है, फॉर which यहाँ पे देखिए इमेज हमको दी गई है 2 3 की 4 5 है और 1 0 की 0 0 है, then find T x y. अब ये इसका मतलब क्या है क्वेश्चन का, आप इसको कुछ ऐसे समझिए जैसे कि आप इंटरमीडिएट में पढ़ते थे कि आपको एफ एक्स इक्वल टू कुछ भी फंक्शन दिया गया है जैसे 2x + 3, इस फॉर्म में हमको यहाँ पे निकालना है और दिया इमेज के फॉर्म में है। जैसे कि आप एग्जाम्पल देखिए, मान लीजिए कि f2 equal to 3 और f3 equal to 4, आपको ये दिया जाए और कहा जाए कि इसका रूल निकालिए, मतलब इस फॉर्म में इसको लिखिए, तो आप देखिए इसको लिखेंगे f x equal to x plus 1। जब हम x की वैल्यू 2 रखेंगे तो देखिए यहाँ 3 आ जाएगा और जब यहाँ 3 रखेंगे तो 3 + 1 ये 4 आ जाएगा। तो कुल मिला के अब आप समझ पा रहे होंगे कि ये हमको इमेज के फॉर्म में ये फंक्शन दिया गया है और हमको ये उस फंक्शन का रूल निकालना है। सेम यही चीज़ यहाँ पर अप्लाई हो रही है कि लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन हमको निकालना है, मतलब लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जैसे आप ऊपर फार्मूले पढ़ रहे थे कि T x y equal to x plus 2y comma 2x minus 3y, तो इस तरीके से हमको निकालना है यहाँ पर, और ये जो है हमको यहाँ पर इमेज के टर्म में दिया गया है। इससे आप ये समझ गए होंगे क्वेश्चन का मतलब क्या है। तो इसके लिए यहाँ पे कुछ मेथड होगा, उस मेथड को आप समझिए। ये मेथड कुछ थोड़ा बहुत मिलता हुआ होगा, जैसे कि अभी आपने फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन देखा था कोऑर्डिनेट वेक्टर निकालने वाला, जिसमें हमने लीनियर कॉम्बिनेशन बनाया था, तो कैलकुलेशन कुछ वैसा ही होगा, बट कॉन्सेप्ट यहाँ पे बदल जाएगा, तो उस कॉन्सेप्ट को आप समझिएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर इसका जो डोमेन है, देखिए ये डोमेन होता है कोडोमेन, ये डोमेन में जो एलिमेंट है वो हम एक मानेंगे। तो लेट हमने मान लिया कि x, y, देखिए यहाँ पे ये टू डायमेंशन है, ये विशेष ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे इमेज और जो एलिमेंट मिल रहे हैं वो भी आपको टू डायमेंशन दिख रहे होंगे। तो x y belongs to R square, मतलब हमने इसमें कोई एलिमेंट x y मान लिया। अब हम इस एलिमेंट x y को जो है लिखेंगे इन डोमेन के, ये जो इसका डोमेन और इसका डोमेन दो हमको यहाँ पे इमेज के टर्म में दिए गए हैं, यहाँ पे इनके लीनियर कॉम्बिनेशन के टर्म में। तो लीनियर कॉम्बिनेशन के टर्म में लिखने के लिए हम यहाँ पर स्केलर्स ले लेंगे दो ठो और उसमें इनका मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे। तो अल्फा बीटा हमने स्केलर्स मान लिए, तो अल्फा इंटू 2 3 plus beta into 1 0। ये बात आपको विशेष ध्यान रखनी है इस मेथड में कि यहाँ पे जो डोमेन के एलिमेंट हैं उनका लीनियर कॉम्बिनेशन हमको बनाना है। अब हम वर्किंग शुरू करते हैं। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ अंदर हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 2 alpha 3 alpha plus beta 0। ये वर्किंग आप देख चुके हैं यहाँ पर। तो इससे अब हम यहाँ पर इनको ऐड कर देंगे तो 2 alpha plus beta 3 alpha plus 0, तो ये 3 अल्फा आ जाएगा। अब हम कंपेयर कर लेंगे इसको, कंपेयर करेंगे तो देखिए 2 अल्फा प्लस बीटा इसकी वैल्यू हमको x मिल जाएगी और 3 अल्फा की वैल्यू y मिल जाएगी। इससे हम अल्फा और बीटा की वैल्यू निकालेंगे। तो देखिए इससे तो हमको अल्फा की वैल्यू मिल गई y/3। ये वर्किंग करके हमको अल्फा और बीटा जो हमने यहाँ पे स्केलर्स लिए हैं उनकी वैल्यू निकालनी चाहिए। तो इससे देखिए अब यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, beta equal to x minus 2 alpha, x minus 2 alpha की वैल्यू यहाँ पर हम ये रख देंगे तो 2y/3 आ जाएगी। तो फाइनली देखिए ये बीटा और अल्फा की वैल्यू आ गई। अब हम यहाँ पर जो इक्वेशन हमने 1 मानी है, 1 मानी तो नहीं है, अभी देखिए मैं इसको लिखता हूं, x y equal to ये जो अल्फा 2 3 प्लस बीटा 1 0 था ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, इसको जैसे यहाँ नीचे लिखना चाहिए था, इसको हम 1 मान लेते हैं यहाँ तक इतने को। तो इसमें अब हम ट्रांसफॉर्मेशन ले लेते हैं, मतलब कि t ले लेंगे तो t x y equal to t alpha ये हमारा हो जाएगा, प्लस इधर t लेंगे तो t beta 1 0 हो जाएगा। तो ये जो हमारा पहला ये इक्वेशन जो हमने मानी थी इसमें हमने ट्रांसफॉर्मेशन ले लिया। अब हम इसको यहाँ पर प्रॉपर्टी है ट्रांसफॉर्मेशन की कि ये अल्फा जो स्केलर है ये बाहर आ जाएगा, अल्फा t 2 3 लिख देंगे प्लस बीटा t 1 0 लिख देंगे। अब इधर देखिए यहाँ पर t x y equal to alpha t 2 3 और t 1 0 की वैल्यू यहाँ पर दी गई है। देखिए ये 4 5 रख देंगे हम, t 2 3 की वैल्यू, t 1 0 की वैल्यू देखिए 0 0 दी गई है, बीटा 0 0 हो जाएगा ये। अब हम फिर से वही अंदर इनको मल्टीप्लाई कर देंगे, 4 अल्फा 5 अल्फा हो जाएगा प्लस ये हमारा जो है वो 0 0 ही रहेगा। तो अब हम जब इसको ऐड करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये 4 अल्फा फाइनली हमें मिलेगा 4 अल्फा कॉमा 5 अल्फा, इतना ही मिलेगा। 0 यहाँ पे दरअसल है।
इससे हमको x equal to 4 alpha और y equal to 5 alpha मिल गया। अब हम यहाँ पर T x y equal to इनकी अल्फा बीटा की जो वैल्यू हमने यहाँ पर निकाली थी ये प्रोसेस अप्लाई करके वो रख देंगे। तो ये 4 अल्फा की वैल्यू हम रख देते हैं यहाँ पर y by 3 comma 5 alpha की वैल्यू यहाँ पर फिर से y by 3। देखिए बीटा की हमको यहाँ पर जरूरत नहीं पड़ी, दरअसल बीटा आया ही नहीं, यहाँ 0 0 ना होता तो बीटा आता, तब अल्फा और बीटा दोनों की वैल्यू रखते तो ये हमको जो भी फार्मूला रूल मिलता वो एक्स वाई दोनों मिलता, तो ये केवल वाई में ही मिला है। तो इस तरीके से ये हमारा आंसर आ जाएगा। मैंने ऑप्शन यहाँ पे नहीं लिखे हैं बट आप तरीका समझ चुके होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में जो बताऊंगा उसमें ऑप्शंस भी होंगे। अब देखिए यहाँ पर जैसे ये चीज़ हमको प्राप्त हो गई, इससे हम ये निकाल लेते थे एलिमेंट्स की इमेज। तो अब चाहे आप चेक करके देखिए कि 2 3 एक्स वाई की जगह 2 3 रखेंगे तो यहाँ पर एक्स तो आया ही नहीं है, वाई की जगह 3 रख देंगे तो ये देखिए कट के 4, 5 ये इमेज हमको मिल जाएगी। ऐसे ही 1 0 की इमेज, तो 1 0 की चाहिए तो हम यहाँ पर केवल y है तो y देखिए 0 है, रखेंगे तो 0 0 ये हमको इमेज मिल जाएगी। आप समझ गए होंगे इस क्वेश्चन का क्या मतलब था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेम प्रीवियस क्वेश्चन की तरह है, बस आपको ढंग से क्लियर हो जाए इसलिए ये डाला है मैंने। देखिए टी आर स्क्वायर से आर, यहाँ पे 2 डायमेंशन है, 1 डायमेंशन है, लीनियर मैपिंग या लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है। देखिए यहाँ पे इमेज दी गई है T 1 1, देखिए यहाँ पे ये 2 डायमेंशन और ये 1 डायमेंशन है, और ऐसे ही दो यहाँ पे एलिमेंट की इमेज दी गई है और टी ए बी निकालना है, टी एक्स वाई या टी ए बी वो एक ही बात है, तो बस यहाँ पे ए बी में आंसर आएगा हमारा, जैसे वहां पे एक्स वाई में आया था। तो शुरुआत से फिर से आप देखिए समझिए कि सबसे पहले जैसे वहां पे हमने x y belongs to R square ये डोमेन में माना था, ऐसे ही यहाँ पर हम A B belongs to R square मानेंगे क्योंकि ए और बी का हम टर्म में हमको निकालना है। अब हम इस ए बी का लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे, ए बी को लिखेंगे इनके डोमेन के जो भी एलिमेंट है उनके लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के टर्म में। तो देखिए यहाँ पे इनका हमने लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन सॉरी यहाँ पे जो भी हमारे डोमेन के एलिमेंट हैं उनका हमने लीनियर कॉम्बिनेशन बना लिया, अल्फा बीटा ले लिया यहाँ पे, अल्फा इंटू this और बीटा इंटू this, अंदर इनका मल्टीप्लाई कर दिया और फिर पहला पहला ऐड कर दिया, अल्फा आ गया, दूसरा दूसरा ऐड कर दिया, अल्फा प्लस बीटा आ गया, इधर इक्वल टू ए बी। अब कंपेयर करेंगे तो अल्फा इक्वल टू ए आ जाएगा देखिए, और बी इक्वल टू ये अल्फा प्लस बीटा आ जाएगा। तो इससे मैंने बताया था कि अल्फा और बीटा की वैल्यू निकालेंगे, तो देखिए अल्फा इक्वल टू ए आ गया और बीटा इक्वल टू यहाँ पे बी माइनस अल्फा आएगा, अल्फा की वैल्यू ए रख देंगे तो ये बी माइनस ए आ जाएगा। तो अल्फा और बीटा की वैल्यू एक्स और वाई के टर्म में जैसे पिछले क्वेश्चन में निकाली थी, तो यहाँ पर अल्फा और बीटा की वैल्यू ए और बी के टर्म में आ गई।
नाउ अब मैंने बताया था कि ये जो इक्वेशन 1 हमने मानी, यहाँ पर इसका ट्रांसफॉर्मेशन ले लेंगे, टी ले लेंगे, इसमें टी ले लिया, यहाँ पे इस पर टी ले लिया, ये आ गया, इसमें टी ले लिया, ये आ गया। फिर अल्फा बीटा जो स्केलर होते हैं ये इसके बाहर आ जाते हैं ट्रांसफॉर्मेशन टी के, ये प्रॉपर्टी है ट्रांसफॉर्मेशन की। तो यहाँ पर ये अल्फा और बीटा बाहर आ गए। अब T11 और T01 आ गया, तो यहाँ पर इनकी वैल्यू रख देंगे 3 और ये -2। देखिए यहाँ पे T11 इसकी वैल्यू हमने 3 रख दी, तो 3, सॉरी यहाँ पे देखिए पहले तो ये 3 रख दी तो 3 अल्फा आ गया, माइनस इसकी वैल्यू हमने देखिए इससे -2 रख दी तो -2 बीटा आ गया। अब हम अल्फा बीटा की जो हमने वैल्यू निकाली है वो यहाँ पर रख दी, तो इस तरीके से T A B equal to 5a minus 2b आ गया। तो ये हमारा रूल बन गया इस लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। यहाँ पे लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ये इमेज के टर्म में दिया गया था, उसका रूल निकालना था, तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे टी आर स्क्वायर से आर स्क्वायर, ये एक हमको लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन दिया गया है जो कि इस प्रकार से डिफाइंड है कि T x y equal to y comma 2x minus y, then T inverse A B हमको फाइंड करना है। टी इनवर्स ए बी मतलब कि इसी ट्रांसफॉर्मेशन का हमको इनवर्स ट्रांसफॉर्मेशन निकालना है। तो ये कुछ वैसा ही काम होगा जैसे कि आपको इंटरमीडिएट में एफ एक्स बराबर वाई दिया जाता था और आप एफ इनवर्स वाई निकालते थे, अगर आपको ध्यान है तो सेम वही काम होना है यहाँ पे। तो देखिए सबसे पहले ये देखिए कि ये जो हमको लिखा है T x y equal to y 2x minus y, इसको हम मान लेते हैं कि बराबर ये ए बी के है, ठीक है। तो इससे हमको मिल जाएगा T inverse this equal to this. अभी अगर हम सपोज करें तो T inverse of A B equal to आ जाएगा एक्स वाई। तो अब हमें टी इनवर्स ए बी निकालना है, तो हम एक्स और वाई की वैल्यू निकाल के इनके बराबर रख दें जैसे हम एफ इनवर्स में काम करते थे। तो अब हमें यहाँ पर this equal to this ये ले लेंगे। अब हम इसको इसको कंपेयर करेंगे तो ये y equal to ए आ जाएगा, इसको इसको बराबर रख देंगे, 2x minus y equal to b आ जाएगा। तो देखिए y की वैल्यू तो a हमको मिल गई, इससे हम x की वैल्यू निकाल लेंगे। तो ये देखिए पहले b plus Y होगा, b plus y, y हम a रख देते हैं यहाँ पे और अपॉन में फिर 2 आ जाएगा। अब देखिए ये y की वैल्यू आ गई, x की वैल्यू आ गई। तो अब हमको t inverse A B निकालना है, तो now T inverse A B equal to हो जाएगा x comma Y है, x की वैल्यू ये रख दी हमने a plus b by 2 comma y की वैल्यू a रख दी। तो इस तरीके से ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही होगा। ये क्वेश्चन भी GIC 2015 में आया था।
यहाँ पे इस वीडियो में मैंने 8-9 क्वेश्चन GIC 2015 में आए हुए कवर किए हैं। साथियों, अब मैं आज के वीडियो को यहीं पर समाप्त कर रहा हूं। कुछ टाइप के क्वेश्चन जैसे रैंक, नलिटी और मैट्रिक्स ट्रांसफॉर्मेशन जो है, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का, इस टाइप के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बचे हैं, उनकी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जल्दी जल्दी कल ही जो है दूसरा वीडियो Linear Algebra का लाऊंगा। ये वीडियो काफ़ी लेंदी हो चुका है तो आप उसको देखें और तब तक आप इसको ढंग से तैयार करें। अगर आपको कुछ बातें नहीं समझ में आई हैं तो वीडियो को 2 बार देखें, 100% आपको ये पूरा Linear Algebra जितना भी मैंने पढ़ाया है ये आपको क्लियर हो जाएगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है इस वीडियो में मैंने डिस्कस किए हैं। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक कीजिए यहाँ पे।